नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में मैट्रिक इंटर परीक्षा के रजिस्ट्रेशन में फर्जीवाड़ा। झारखंड में मैट्रिक और इंटर की परीक्षा के रजिस्ट्रेशन में बड़े पैमाने पर फर्जीवाड़ा सामने आया है। सिर्फ पूर्वी सिंहभूम में 25 ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने एक स्कूल या कॉलेज में नहीं बल्कि दो दो स्कूल या कॉलेजों में एडमिशन कराया है। इतना ही नहीं, उन्होंने दोनों जगहों से मैट्रिक व इंटर में रजिस्ट्रेशन भी करवा लिया है। वहीं अब इस प्रकार के उम्मीदवार के दो दो जगहों से रजिस्ट्रेशन अचानक सामने आने से झारखंड एकेडमिक काउंसिल भी सकते में है। बता दें, जैक यह तय नहीं कर पा रहा है कि आखिर उक्त स्टूडेंट्स को किस स्कूल या कॉलेज का माना जाएगा। मैट्रिक में इस प्रकार के स्टूडेंट की संख्या राज्य में कुल इकसठ है, जिनमें सिर्फ पूर्वी सिंहभूम जिले से पंद्रह उम्मीदवार हैं। झारखंड में अगले तीन से चार दिनों के दौरान रात के तापमान में कोई बदलाव की संभावना नहीं है। इस दौरान मौसम शुष्क रहेगा। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक तेरह नवंबर तक मौसम शुष्क रहने का अनुमान है। आकाश साफ रहेगा। बता दें, ग्यारह नवंबर तक आसमान साफ रहेगा, जबकि बारह व तेरह नवंबर को आकाश में आंशिक बादल छाए रहेंगे। पिछले चार दिनों में तापमान में पाँच डिग्री गिरावट आई है। पहाड़ों पर होने वाली बर्फबारी का असर झारखंड में भी दिखने लगा है। छह नवंबर को राजधानी रांची का न्यूनतम तापमान तेरह डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। Bharat New Zealand T twenty match में खाने पीने की सामग्री पर लगा प्रतिबंध होगा खत्म। भारत न्यूजीलैंड के बीच उन्नीस नवंबर को होने वाले टी ट्वेंटी मैच में खाने पीने की सामग्री पर लगा प्रतिबंध खत्म किया जा सकता है। बता दें, जेएससीए ने राज्य सरकार से स्टेडियम में खाने पीने की सामग्री पर लगा प्रतिबंध वापस लेने का आग्रह किया है। इसे लेकर जेएससीए अधिकारी ने सीएम से मुलाकात भी की। जेएससीए की ओर से कहा गया है कि राज्य सरकार के निर्देशानुसार कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल का पालन करते हुए मैच आयोजित होगा। जेएससीए स्टेडियम की कुल क्षमता के 50 प्रतिशत दर्शकों को ही मैदान में प्रवेश दिया जाएगा। दूरी सुनिश्चित करने के लिए स्टेडियम में प्रवेश के लिए गेट जल्दी खोला जाएगा। पैंसठ हजार पारा शिक्षकों के लिए आज अहम दिन। पारा शिक्षकों के अस्थायीकरण तथा वेतनमान को लेकर प्रस्तावित सेवा शर्त नियमावली का ड्राफ्ट सोमवार को उच्च स्तरीय कमेटी के समक्ष रखा जाएगा। बता दें, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की अध्यक्षता वाली इस कमेटी की बैठक में प्रस्तावित नियमावली के प्राविधानों पर चर्चा होगी तथा राज्य में उसे लागू करने पर विचार किया जाएगा। इस बैठक में विकास आयुक्त, वित्त सचिव, कार्मिक सचिव, शिक्षा सचिव आदि शामिल होंगे। इसी सप्ताह नियमावली के ड्राफ्ट को पारा शिक्षकों के प्रतिनिधियों के समक्ष रखा जाएगा। बता दें कि एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा ने चौदह नवंबर तक अस्थायीकरण व वेतनमान की घोषणा नहीं होने पर राज्य स्थापना दिवस समारोह का विरोध करने का भी निर्णय लिया है।
झारखंड में अभी सस्ता नहीं होगा पेट्रोल डीजल। झारखंड में फिलहाल पेट्रोल डीजल की कीमत में अलग से कोई कमी नहीं होने जा रही है। बता दें, राज्य सरकार इस मसले पर कैबिनेट की बैठक में फैसला ले सकती है, लेकिन अभी बैठक को लेकर तिथि भी तय नहीं हुई है। छठ के बाद कभी बैठक होने की संभावना है। झारखंड में पेट्रोल तो पड़ोसी राज्यों से कम कीमत पर मिल रही है, लेकिन डीजल की कीमत कुछ अधिक है। हो सकता है कि इस आधार पर सरकार कोई फैसला करे, लेकिन माना जा रहा है कि सरकार इसके लिए कहीं से भी हड़बड़ी में नहीं है। डेढ़ महीने तक झारखंड में उत्सवी माहौल। झारखंड सरकार ने अगले डेढ़ महीने तक उत्सवी माहौल के आयोजन की तैयारी कर ली है। 15 नवंबर को आयोजित राज्य स्थापना दिवस कार्यक्रम से वर्तमान सरकार के दो वर्ष पूरे होने तक नियमित तौर पर कार्यक्रम आयोजित होंगे और इस दौरान सरकार के संदेश आम लोगों तक पहुंचाए जाएंगे। बता दें, सभी विभागों के अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव और सचिव को संबोधित करते हुए मुख्य सचिव ने कार्यक्रमों के आयोजन को लेकर पूरी तैयारी करने के निर्देश दिए हैं। राज्य स्थापना दिवस को लेकर आयोजित कार्यक्रम सीमित संख्या में लोगों की उपस्थिति के बीच होगी, जबकि 29 दिसंबर को मोराबादी मैदान में सरकार के दो वर्ष पूरे होने पर बृहद कार्यक्रम की योजना बनाई गई है। जेपीएससी छात्रों ने शिक्षा मंत्री को बताई समस्याएं। जेपीएससी छात्रों ने रविवार को शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो से मुलाकात की। छात्रों ने मंत्री से कहा कि जेपीएससी पीटी रिजल्ट को बेच दिया गया है, जहां सेंटर दिए गए थे वहीं पर सारी सेटिंग कर दी गई है। छात्रों ने परीक्षा में अनियमितता बरतते जाने का आरोप लगाकर जांच की मांग की है। बता दें, मंत्री जगरनाथ महतो ने छात्रों को आश्वस्त किया है कि वह मुख्यमंत्री से पत्राचार करेंगे और छात्रों की बातों को रखेंगे। इसके बाद छात्रों ने विधायक सीपी सिंह से उनके आवास पर मुलाकात कर अपनी बातों को बताया। ओबीसी मोर्चा 10 नवंबर को भूख हड़ताल करेगा। ओबीसी का आरक्षण बढ़ाने की मांग को लेकर राष्ट्रीय ओबीसी मोर्चा के कार्यकर्ता और पदाधिकारी पूरे प्रदेश में 10 नवंबर को अपने अपने घरों व कार्यालयों में भूख हड़ताल पर बैठेंगे। यह जानकारी मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष राजेश गुप्ता ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में दी। उन्होंने कहा कि लंबे समय से मोर्चा आरक्षण बढ़ाने की मांग कर रहा है, लेकिन सरकार अभी तक इस पर फैसला नहीं ले सकी है। हमारी मांग है कि इस स्थापना दिवस पर मुख्यमंत्री को ओबीसी समुदाय का आरक्षण 50 प्रतिशत बढ़ाने की घोषणा करनी चाहिए। 11 नवंबर को होगा सरना धर्म सम्मेलन। केंद्रीय सरना धर्म समिति की बैठक रविवार को मिसिर गोंदा सरना स्थल में हुई। अध्यक्षता समिति के अध्यक्ष शिवा कच्छप और संचालन संगीता गाड़ी ने की। इस दौरान सहमति बनी कि 11 नवंबर को सरना आदिवासी धर्म कोड प्रस्ताव पारित होने की वर्षगांठ मनाई जाएगी। बताया गया कि 11 नवंबर 2020 को झारखंड विधानसभा के विशेष सत्र में सरना आदिवासी धर्म कोड पारित हुआ था। पहली वर्षगांठ को लेकर पूरे राज्य में प्रखंड से लेकर जिला स्तर पर समारोह होगा।
सीबीएसई दसवीं बारहवीं के टर्म वन का पेपर ऑनलाइन भेजेगा बोर्ड। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड दसवीं बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए होने वाले परीक्षा में टर्म वन का पेपर और ओएमआर ऑनलाइन भेजेगा। दोनों का प्रिंट आउट स्कूल की ओर से विद्यार्थियों को उपलब्ध कराया जाएगा। बता दें, central board of secondary education ने टर्म वन की परीक्षा के संबंध में दिशा निर्देश जारी किए हैं। बोर्ड के आदेश के मुताबिक बारहवीं की परीक्षाएँ 114 और दसवीं की पचहत्तर विषयों में होगी। परीक्षाएँ 45 से 50 दिनों तक चलेगी। बता दें 16 नवंबर से बारहवीं और 17 से दसवीं की परीक्षाएँ शुरू होगी। परीक्षा लेने के बाद स्कूलों को उसी दिन कॉपी का मूल्यांकन कर छात्रों के अंक को अपलोड करना होगा। इसकी भी व्यवस्था बनाई जा रही है। कोरोना काल में शहीद दो डॉक्टर्स के परिजनों को मेनकाइंड ने दिया पाँच पाँच लाख रुपए का चेक। कोरोना वायरस संक्रमण की चपेट में आकर झारखंड के कई लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। इसी कड़ी में रांची के दो डॉक्टर्स भी इसकी चपेट में आकर शहीद हुए थे। कोरोना संक्रमण की चपेट में आकर शहीद हुए दो डॉक्टर्स के परिजनों को मेनकाइंड्स फार्मा ने पाँच पाँच लाख रुपए का चेक देकर आर्थिक सहयोग की है। बता दें, कोरोना काल में शहीद हुए दो चिकित्सक डॉक्टर विजय नाथ खन्ना और डॉक्टर पी के सेन गुप्त के परिजनों को मेनकाइंड ने चेक दिए। रांची में पुलिस की हिरासत से भागा लुटेरा। ग्रामीणों ने शुक्रवार को तीन लुटेरों को पकड़कर पुलिस के हवाले किया था, लेकिन उसी रात में एक आरोपी बुढ़मू मनातू गांव निवासी सबीजुल अंसारी पुलिसकर्मियों को चकमा देकर हथकड़ी निकालकर फरार हो गया। वहीं सबीजुल पूर्व में भी कई कांडों में जेल जा चुका है। बता दें, फरार आरोपी की गिरफ्तारी के लिए ठाकुर गांव, बुढ़मू, मांडर व रातू थाना की पुलिस संभावित ठिकानों पर छापेमारी कर रही है। रांची में काली पूजा पंडाल के बाहर फायरिंग। झारखंड की राजधानी रांची के सुखदेव नगर थाना क्षेत्र के इरगू टोली में न्यू इंडियन क्लब काली पूजा समिति के सदस्य दीपक सिंह पर फायरिंग की गई। बता दें, घटना में वे बाल बाल बच गए हैं। घटना शनिवार रात करीब नौ बजे की है। गोली चलाने का आरोप टुट्टू सिंह पर है, वह मौके से भाग गया। जेपीएससी पीटी परीक्षा की निष्पक्ष जांच हो बीजेपी। प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा है कि जेपीएससी पीटी परीक्षा संदेह के घेरे में है। इस परीक्षा में धांधली की बात सामने आ रही है। इतना ही नहीं, मुख्यमंत्री के गृह जिला साहेबगंज, वित्त मंत्री का गृह जिला लोहरदगा और लातेहार के परीक्षा केंद्र में धांधली हुई है। इससे स्पष्ट होता है कि राज्य सरकार जेपीएससी को भ्रष्टाचार में झोंकना चाहती है। राज्य सरकार पीटी परीक्षा की निष्पक्ष जांच कराकर युवाओं को न्याय देने का काम करे।
इच्छा शक्ति हो तो रोजगार सुरक्षित कर सकती है सरकार, बाबूलाल मरांडी। स्थानीय और नियोजन नीति को लेकर सेलिब्रेशन बैंक्वेट डिबडीह में परिसंवाद कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस मौके पर पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने कहा कि स्थानीय व नियोजन नीति एक दूसरे से पूरक है। झारखंड अलग राज्य बनने पर उन्होंने संयुक्त बिहार के समय उन्नीस सौ बयासी में जारी सर्कुलर को अपनाया था। स्थानीय नीति को बिहार पुनर्गठन अधिनियम के अनुसार लागू किया था, लेकिन यह लोगों को समझ नहीं आया और उन्होंने इसका विरोध किया। यह नीति सर्वदलीय बैठक कर लाई गई थी। उनकी पार्टी ने भी उनसे कभी नहीं कहा कि उन्होंने गलत किया। श्री मरांडी ने कहा कि आज हमारे समक्ष जो समस्या है वह नियुक्तियों को लेकर है। इसे लेकर लोगों में आक्रोश है, दर्द है। यदि सरकार में इच्छा शक्ति है तो निश्चित रूप से अपने राज्य के लोगों के लिए रोजगार सुरक्षित कर सकती है। मोराबादी में बन रहा ईस्ट जोन का पहला स्केटिंग रिंग। मोराबादी में जिस जगह पर कभी खटाल हुआ करता था, अब वहां की तस्वीर बदलने वाली है। बता दें, मोराबादी के मंदिर मैदान के बगल में ईस्ट जोन का पहला 200 मीटर का स्केटिंग रिंग 3.34 करोड़ की लागत से तैयार हो रहा है। यहां एक साथ 200 खिलाड़ी स्केटिंग का अभ्यास कर सकेंगे। बता दें, स्केटिंग के खिलाड़ियों को रांची में कहीं भी रिंग नहीं होने से अभ्यास में परेशानी होती थी, लेकिन इसके बनने के बाद रांची के खिलाड़ियों को अभ्यास की बेहतर जगह मिलेगी। इसके तैयार होने में एक साल का समय लगेगा। कृषि विभाग सुस्त, सात महीने में उनतीस योजनाओं पर नहीं हुआ काम। राज्य में कृषि विभाग की योजनाओं का स्थिति खराब है। वित्तीय वर्ष के सात माह गुजरने पर भी खर्च की स्थिति अच्छी नहीं है। विभाग इस वर्ष राज्य और केंद्रीय योजनाओं को मिलाकर कुल छत्तीस योजनाएं बनाई थी। इनमें सात योजनाओं पर ही अब तक कुछ राशि खर्च हो सकी है। शेष उनतीस योजनाओं पर काम तक शुरू नहीं हो सका है। बता दें, विभाग का सबसे अधिक खर्च ऋण माफी योजना पर हुआ है। देवघर से ग्यारह साइबर क्रिमिनल गिरफ्तार। झारखंड का देवघर जिला साइबर क्रिमिनल का सेफ जोन माना जा रहा है। बता दें, यहाँ से साइबर क्रिमिनल्स द्वारा हर दिन ठगी का मामला सामने आता है। ताज़ा मामला social media, Google search engine में विज्ञापन देकर ठगी करने का है। देवघर की साइबर थाने के पुलिस ने जिला के देवीपुर, मधुपुर, पथौरा व मरगोमुंडा थाना क्षेत्र में छापेमारी कर ग्यारह साइबर क्रिमिनल्स को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार साइबर क्रिमिनल्स के पास कई सामान भी पुलिस ने बरामद किया है। यह जानकारी साइबर डीएसपी सुमित प्रसाद ने पत्रकारों को दी है।
सीएम हेमंत पहुँचे अपने ननिहाल। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren रविवार को सोहराई पर्व मनाने अपने ननिहाल पहुँचे। सीएम श्री सोरेन का ननिहाल सरायकेला जिला अंतर्गत चांडिला क्षेत्र के धातकी डीह में है। यहां पहुंचने पर सीएम श्री सोरेन का आदिवासी रीति रिवाज के साथ ढोल मांदर की थाप पर भव्य स्वागत किया गया। बता दें, सीएम hemant soren करीब एक घंटे तक अपने ननिहाल में ठहरे। देवघर एयरपोर्ट में 100 फीट की ऊंचाई पर लहराएगा तिरंगा। इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तर्ज पर देवघर एयरपोर्ट में भी काम हो रहा है। बता दें, देवघर एयरपोर्ट टर्मिनल के बाहर गार्डन में 100 फीट की ऊंचाई में तिरंगा लहराएगा। इसके लिए स्ट्रक्चर तैयार कर लिया गया है। देवघर एयरपोर्ट के उद्घाटन पर तिरंगा को फहराने की तैयारी है। पिछले दिनों हुई तेज बारिश से एयरपोर्ट के गार्डन में फूल व पौधों को काफ़ी नुकसान हुआ था। फिर से गार्डन को तैयार किया जा रहा है। अगले पंद्रह दिनों में गार्डन को भी पूरी तरह संवार लिया जाएगा। बता दें, कोलकाता से सुंदर फूल पौधे व घास मंगाए जा रहे हैं। एयरपोर्ट आने वाले यात्रियों के साथ साथ पर्यटक भी इस गार्डन का लुत्फ उठाएँगे। झारखंड के दो एसपी को खेलकूद में रुचि नहीं, मिला शोकॉज। जामताड़ा और दुमका एसपी को खेलकूद में रुचि नहीं है। वर्तमान में जामताड़ा के एसपी दीपक कुमार सिन्हा और दुमका के एसपी अंबर लकड़ा हैं। इसका खुलासा दुमका रेंज डीआईजी सुदर्शन मंडल ने अपनी रिपोर्ट में की है। बता दें, डीआईजी ने दोनों एसपी को शो काज भी किया है। उन्होंने डीजीपी नीरज सिन्हा को भी रिपोर्ट भेज दी है। डीआईजी ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि 28 अक्टूबर 2021 को गोड्डा जिले में संताल परगना क्षेत्रीय खेलकूद प्रतियोगिता का उद्घाटन किया गया था, लेकिन दोनों एसपी उद्घाटन समारोह में उपस्थित नहीं हुए। समारोह में Godda SP YS Ramesh, Deoghar SP Dhananjay Kumar Singh और साहेबगंज एसपी अनुराग किस्पोट्टा उपस्थित थे। धन्यवाद।